दोस्तों अभी तक विध्यार ने चाहे कितनी ही तरक्की कर ली है लेकिन अभी भी हमारी दुनिया बहुत से रहस्यों से भरी हुई है जिने अभी तक सुलजाना बाकी है ऐसी अदसॉल्ड मिश्ट्री के बारे में आप इस वीडियो में देखेंगे तो बिड़ा देर करें वीडियो शुरू करते हैं लेट्स गो नमबर वन अटाकामा स्केलेटन साल 2003 में चीली के अटाकामा रेकिस्तान में 6 इंच लंबा विचित्र कंकाल पाया गया अन्यक लोगों का मानना है कि ये 6 इंच लंबा कंकाल किसी अन्यक रह से संबंदिद है लेकिन श्टेनफोर्ड विश्विध्याले के जाज करता दावा करते हैं कि ये कंकाल हजारों साल पहले इंसानी डियाने से छेट चाड़ कर मनाया गया एक अन्य जीव है नमबर टू डांसिंग लेग 1518 की शताबदी में रोमन शहर में एक ऐसी विचित्र नाचने वाली बिमारी फैली जिसे लोगों ने डांसिंग लेग का नाम दिया और इस रहसे में बिमारी को आज तक नहीं समझा जा सका करीब 400 लोग जो एक रोमन शहर में रहते थे अचाना की उन्होंने नाचना शुरू किया जो करीब एक महिने तक लगाता नाचते ही रहे कई लोगों ने इने रोकने की कोशिश की परंतु में नाकामियाब रहे इन लोगों में से अधिकतर लोग थकान दिल का दोरा या खून की नस्फ़ट जाने के कारण मर गए ये बिमारी आज तक एक रहसे बनी हुई है साल 1854 में इंग्लेंड में रहने वाली जो गिरा देली जिनी दिक्रीन और फायर इटर भी कहा जाता है इन्होंने एक अलगी तरह का आग का खेल दिखाना शुरू किया इस खेल को बहुत से लोग पसंद भी करने लगे इस खेल में गिरा देली एक गरम दरम लाल देखता हुआ लोहे का तुकड़ा निगल जाती थी लेकिन इसके बाउजूद उनको कोई भी नुकसान नहीं होता था यहां तक की में देखते हुए धातु के तुकड़े जैसे चाकू तलवार अपने शरी से सटा कर मोड देती थी और इन्हें अपनी जीव से चाटा करती थी लेकिन इसके बाउजूद में कभी भी नहीं जली और नहीं उन्हें किसी प्रकार का नुकसान हुआ वैसे बहुत से लोग इसे एक समानने चला की मानते थे लेकिन फिर भी कोई भी आज तक ही साबित नहीं कर पाया कि यह कैसे होता था तो कैसी लगे आपको यह अंसॉल्व मिस्टरी किया इससे पहले आप इसके बारे में जानते थे कमेंट करके जरूर बताए और अगर आप ऐसी ही स्टोरी और जानना चाते है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ठैंक्स फॉर वाचिए